Welcome back to my channel Bijuka Pathshala. मैं नितिन आज आपको NIFT के entrance exam के कब कब किस किस मंथ में कौन कौन से एग्ज़ाम होते हैं उन चीज़ों के बारे में बताना चाहता हूँ। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको प्रॉपर अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो मैं स्टार्ट करता हूँ कि NIFT के entrance exam का जो फॉर्म निकलता है वो नवंबर मंथ के एवरी ईयर में आउट होता है। उसके बाद आप एग्ज़ाम की अपनी तैयारी में लग जाते हो और फिर उसके बाद जनवरी एंड में आपका फर्स्ट पेपर का एग्जामिनेशन होता है, जिसके अंदर में गैट और कैट होता है। गैट जो होता है उसमें जनरल एबिलिटी के टेस्ट, मैथमेटिक्स एंड रीजनिंग, ये सारे चीज़ उसमें आते हैं जो 40% ऑफ मार्क्स को कवर करते हैं, कह सकते हो आप 40% ऑफ वेटेज। उसके बाद सेकंड सिटिंग में एक पेपर होता है जिसे हम कहते हैं कैट। कैट में क्या होता है कि वो भी 40% ऑफ वेटेज मार्क्स आपका कैरी करता है। इसमें क्या होता है कि 40% जब आप ये दोनों एग्जामिनेशन आप क्लियर कर लेते हो तो एक रिजल्ट आउट होता है। इस रिजल्ट आउट के बाद आपका अगर सिलेक्शन होता है तो आपको situation test के लिए बुलाया जाता है। situation test में जो आपके अप्रैल मंथ में होते हैं वो 20% ऑफ वेटेज कैरी करता है। जब आप ये तीनों एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर लेते हो, ठीक है, जब आप ये तीनों एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर लेते हो तो आपको फिर काउंसलिंग के लिए बुलाया जाता है। जो काउंसलिंग आपके जून में भी हो सकता है, जुलाई में भी हो सकता है। और जुलाई एंड से आपके न्यू सेशन जिनका सिलेक्शन हुआ, जो क्वालिफाई किए हैं, उनको फर्स्ट ईयर से फाउंडेशन प्रोग्राम के लिए बुलाया जाता है। तो उसके बाद आपके पास 4 साल के कोर्स होते हैं और आपका सेशन जुलाई से स्टार्ट हो जाता है। Thank you so much मेरे चैनल पर बने रहने के लिए। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ।